हिंदू युवकों ने ताजमहल के अंदर गंगा जल चढ़ाया। दोनों युवक बोतल में गंगा जल लेकर ताजमहल में घुसे, फिर जल चढ़ाया। युवकों ने अंदर जाते और जल चढ़ाते हुए वीडियो भी बनाकर इसे वायरल कर दिया। दोनों युवकों को फिलहाल गिरफ्तार कर लिया गया है और मामले में पूछताछ जारी है।
tajmahal या tejomahaly पर विवाद फिर उत्पन्न खड़ा हो गया है। हिंदू अखिल भारतीय हिंदू महासभा के दो हिंदूवादियों ने ताजमहल के अंदर जाकर गंगा जल चढ़ाने का वीडियो जारी किया है। वीडियो जारी होते ही पुलिस प्रशासन से लेकर सीआईएसएफ में हड़कंप मच गया। हिंदुवादियों का दावा है कि वो पानी की बोतल में गंगाजल लेकर गए थे। सावन का पवित्र महीना है तो वहाँ ताजमहल के अंदर जो भगवान शिव का मंदिर है वहाँ पर उन्होंने जलाभिषेक किया है, वहाँ पर गंगा जल चढ़ाया है। तो जैसे ही वीडियो जारी होने के बाद सीआईएसएफ ने दोनों युवकों को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया है और पुलिस दोनों युवकों से पूछताछ कर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई में जुट गई है। tajmahal और tejomahalya का विवाद पहले से ही चला आ रहा है। पहले हिंदुवादी लोगों ने न्यायालय में भी इसकी याचिका डाली है, जिसको एक्सेप्ट कर लिया गया है, जिसकी अगली तारीख 16 अगस्त सुनवाई की नियत की गई है। तो फिलहाल सावन के महीने में पिछले सोमवार को कावड़ चढ़ाने का प्रयास भी ता, ता, tejomahaly पर किया गया था। तो वहीं ताज हिंदुवादियों का ये दावा है कि ये ताजमहल नहीं, ये tejomahaly है। मुगल आक्रांताओं ने इसको क्षतिग्रस्त कर यहाँ पर ताजमहल बनवा दिया है। हालांकि हिंदुवादी ये दावा कर रहे हैं कि कोर्ट के माध्यम से और भगवान सावन के महीने में भगवान शिव पर गंगा जल चढ़ाने को लेकर हमने पूजा अर्चना की है और पूजा अर्चना के साथ ही हम यह संदेश देना चाहते हैं कि जिस तरीके से मुगल आक्रांताओं ने जो हिंदू देवी देवताओं के मंदिर को तोड़फोड़ कर अपनी जो मस्जिद और मज़ार बनाई है, उनको कहीं ना कहीं दोबारा से निकालने के लिए प्रयासरत है और लगातार जिस तरीके से ताजमहल और tejomahaly को लेकर विवाद चल रहा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हमारी जीत होगी। न्यायालय में हमने आ, केस डाला हुआ है, तो वही यहाँ पर ताजमहल पर जो उन्होंने जलाभिषेक किया है उसको लेकर भी तमाम चर्चाएं शुरू हो गई हैं और हिंदूवादियों का दावा है कि ये ताजमहल नहीं, ये भोलेनाथ का मंदिर है। कैमरा पर्सन अंकुर के साथ मैं मनोज चार, India News, Agra.
कैबिनेट मंत्री सौरभ बहुगुणा ने तहसील।